हेलो एवरीवन, जय हिंद। Welcome to Jha Sir Academy for IAS. हम करने जा रहे हैं मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस और आज हम देखेंगे general studies paper three Indian economy section से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइज आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम भी किया होगा। सो गाइज आज हम एक बहुत ही हॉट टॉपिक जो चाइना से रिलेटेड है, CPEC, China Pakistan economic corridor के बारे में पढ़ने वाले हैं। और गाइज ये आप लोग जानते हैं कि ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। इससे हमें चाइना की प्रेजेंट और फ्यूचर सारा हम पता पता है हमें कि चाइना की क्या पॉलिसी है, चाइना की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है, चाइना एक सुपर पावर बनने की कोशिश कर रहा है इस प्रोजेक्ट से। और अगर ये प्रोजेक्ट जैसे जैसे चाइना ने एस्टिमेट रखा हुआ है तो चाइना सुपर पावर भी बन सकता है इससे, राइट। सो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है गाइज, जो भी आपको आज पॉइंट्स बहुत अच्छे मिलेंगे आप उनको ज़रूर अपने पास नोट करके रखिएगा। It will help you a lot in the near future. So session को शुरू करने से पहले गाइज, जिन भी स्टूडेंट्स ने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है हमारा, वो तुरंत डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक प्रोवाइडेड होगा। उस लिंक के थ्रू आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। उसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा जो आप लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड कर दी जाती हैं Telegram चैनल पे, जैसे कि Current Affairs की PDFs हैं या फिर ये जो हम मेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करते हैं इसका पीडीएफ है। और साथ ही साथ आपको जो भी वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए जाते हैं उसका भी डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड वहाँ पे हो जाता है। और जो भी स्टूडेंट्स सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं गाइज, मैं उनके लिए कहूँगी कि आपको Current Affairs की बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कहीं से आपको अपना टाइम एनर्जी कहीं लगाने की ज़रूरत नहीं है। All you have to do is आपको Jha Sir Academy पे जो आपको वीडियो लेक्चर्स दिए जाते हैं रेगुलरली Current Affairs के, सिर्फ उनको फॉलो करना है, कंसिस्टेंटली फॉलो करना है उनको, that is more than enough, क्योंकि हमारे Current Affairs से बाहर का आपसे कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। और हमारा जीएस का भी pre plus mains batch run कर रहा है, ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा गाइज उस बैच को। उसमें GS one two three four की बिल्कुल ज़ीरो से तैयारी करवाई जा रही है। झा सर आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं उस बैच में। और अगर आप बैच की डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे या झा सर के द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है गाइज, आपका एग्ज़ाम निकलने से कोई नहीं रोक सकता। तो ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा इस बैच को। और हमारा मेंस का भी आंसर राइटिंग बैच रन कर रहा है जिसमें फाइव हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी हैं, वो आपके आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं और आपको मिस्टेक्स बताते हैं, इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं। और उसी के साथ साथ आपको हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग एक सैम्पल आंसर भी दिया जाता है और वीडियो solution भी प्रोवाइड किया जाता है विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। तो जो भी स्टूडेंट्स सीरियसली Civil Services के प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पे व्हाट्सएप के थ्रू आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं।
तो चलिए गाइज अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, the China Pakistan economic corridor is viewed as a cardinal subset of China's larger One Belt One Road initiative. Give a brief description of CPEC and enumerate the reasons why India has distanced itself from the same. चीन pakistan आर्थिक गलियारा को चीन की बड़ी one belt one road पहल के मुख्य अपसमुच्चय के रूप में देखा जाता है। CPEC का संक्षिप्त विवरण दें और उन कारणों का उल्लेख करें जिनसे भारत ने खुद को इससे दूर किया है। सो ये question question guys GS three Indian economy section से लिया गया है और ये क्वेश्चन UPSC ने 2018 में पूछा था। तो गाइस जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो इस क्वेश्चन में हमें ये पूछ बोला गया है सबसे पहले कि जो चाइना का हमें एक बड़ा initiative देखने को मिलता कौन सा है, B R I, one belt one road initiative. ठीक है, तो इस initiative का ही एक हमें सबसेट देखने को मिलता है, एक पार्ट देखने को मिलता है, क्या, China Pakistan economic corridor CPEC। तो वो हमें इसका सबसेट है। तो अब हमें क्या बताना है, हमें CPEC का डिस्क्रिप्शन देना है कि CPEC एक्चुअल में है क्या, हमें उसके बारे में थोड़ा सा बताना है और उसके बाद हमें रीजंस बताने हैं कि इस initiative से या इस ये जो CPEC हमें देखने को मिलता है इससे इंडिया ने अपने आप को क्यों दूर किया है, क्यों इससे दूरी बना के रखी है, ऐसे क्या कारण है जिसकी वजह से इंडिया दूर हुआ है, इंडिया ने इसको ज्वाइन नहीं किया। सो, हमारी अप्रोच इस क्वेश्चन में क्या होगी गाइस, हम इंट्रोडक्शन में पहले CPEC के बारे में या belt and one belt one road initiative के बारे में थोड़ा सा बताएंगे, देन हम CPEC के बारे में डिस्क्रिप्शन देंगे जो हमारा पॉइंट है अपने मेन पार्ट में CPEC के बारे में, और फिर हम इंडिया के रीजंस क्या हैं कि इंडिया इसमें क्यों ज्वाइन नहीं कर रहा है, क्यों दूर है, वो बताएंगे। एंड में हम कंक्लूड करते हुए अपने आंसर को फिनिश करेंगे। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। One belt one road is one of the major initiatives of China focusing on improving connectivity and cooperation, connecting Asia to Europe and Africa. अभी one belt one road जो हमें initiative देखने को मिल रहा है चाइना का, ये चाइना का बहुत ही बड़ा और बहुत ही अहम initiative हमें देखने को मिल रहा है, जिसपे जिसके तहत चाइना किस पे फोकस कर रहा है, कनेक्टिविटी और कॉपरेशन बढ़ाने पे, मतलब कि जो कनेक्ट हो जाए वेरियस एरियाज प्रॉपर तरीके से कनेक्ट हो जाए, ठीक है, चाहे रोड के थ्रू है समुद्र के थ्रू है, ओशंस के थ्रू, तो इस तरीके से वो कनेक्ट हो जाए, रेल के थ्रू है, हर तरीके से वो कनेक्शन बढ़ा देना चाह रहा है। और दूसरा कॉपरेशन के साथ सहयोग भी सब में बढ़ जाए। कहाँ से? एशिया, एशिया को किससे कनेक्ट कर रहा है? यूरोप से और अफ्रीका से। तो ये तो हम जानते हैं, ये ऑफिशियली है। एक्चुअल में चाइना क्या कर रहा है? चाइना सुपर पावर बनने की कोशिश कर रहा है। चाइना सब कुछ कैप्चर करना चाह रहा है, हर जगह अपना दबदबा बनाना चाह रहा है इसके through. Now it has two dimensions, Silk Road economic belt और लैंड रूट। अब इसको one belt one road क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि इसकी दो डायमेंशंस हैं। एक तो बेल्ट जो कि लैंड रूट को, एक लैंड रूट है सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट बोलते हैं जिसको एस आर ई बी, और एक twenty first century maritime silk road है जो कि एक ओशन रूट है। तो इसीलिए इसको one belt one road initiative बोला गया है। अब ये जो हमें सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट देखने को मिलता है, इसी का एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट हमें कौन सा देखने को मिलता है? C P E C, China Pakistan economic corridor, right. तभी बोला गया था कि ये जो one belt one road initiative है, इसी का एक सबसेट हमें देखने को मिलता है सी पी ई सी। तो ये कौन से में आता है? Silk road economic belt, belt का एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट हमें ये देखने को मिलता है। अब सी पी ई सी एक्चुअल में है क्या? It provides rail road connectivity, मतलब रेल, ये जो ट्रेन्स होती है ना, रेलवेज होती हैं, उसके थ्रू और रोड के थ्रू दोनों की ही कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगा सी पी ई सी। कहाँ से? Between Gwadar in Balochistan, Pakistan में जो ग्वादर है, pakistan के बालूचिस्तान डिस्ट्रिक्ट में ग्वादर से Pakistan to Xinjiang province of China, मतलब जो pakistan के बालूचिस्तान डिस्ट्रिक्ट में ग्वादर हमें देखने को मिलता है, वहाँ से चाइना के जिनजियांग प्रोविंस तक ये रेल की भी कनेक्टिविटी बनाएगा और रोड की भी कनेक्टिविटी बनाएगा। And passes through Pakistan occupied Kashmir. अब ये कहाँ से पास हो रहा है? बेशक से हमें ये प्रोजेक्ट किसका देखने को मिल रहा है, अब नाम से ही हमें समझ में आ रहा है China Pakistan economic corridor, कि चाइना और pakistan का है। क्या है? कनेक्टिविटी है, कॉरिडोर बना रहा है, कनेक्टिविटी है रेल और रोड के थ्रू, किसमें? pakistan को चाइना से कनेक्ट कर रहा है। तो अब ये जाना भी तो वहीं से चाहिए, लेकिन ये पास कहाँ से हो रहा है? ये इंडिया के ही एक डिस्प्यूटेड रीजन से पास हो रहा है। वैसे तो वो डिस्प्यूटेड क्या है, pakistan उसको कहता है कि हमारा रीजन है, ये कश्मीर का एक रीजन है, जिसको पीओके बोलते हैं, pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर। वैसे वो इंडिया की ही टेरिटरी का पार्ट है, लेकिन वो डिस्प्यूटेड है, तो उस टेरिटरी से जा रहे हैं। लेकिन क्योंकि वो इंडिया की ही टेरिटरी का पार्ट है, जैसे हमने बोला, तो वो चीज़ गलत है, वो इंडिया की सिक्योरिटी के लिए, इंटीग्रिटी के लिए खतरा है, राइट। तो बेसिकली ये प्रोजेक्ट हमने क्या बताया, हमें जो ब्रीफ डिस्क्रिप्शन देनी है हम वो बता रहे हैं अभी कि ये रेल रोड कनेक्टिविटी है pakistan टू चाइना और ये पीओके से होते हुए गुजरता है। फिर it is one of the largest bilateral initiatives between China and Pakistan with a budget of around dollar forty six billion. CPEC is considered as a boon to struggling Pakistani economy. अब ये क्या है कि चाइना और pakistan के बीच में एक सबसे बड़ा बायलेटरल, मतलब कि दोनों इनके आपस का इतना बड़ा initiative है, सबसे बड़ा initiative है, जिसमें कितना बजट लगाया गया, कितनी इन्वेस्टमेंट की गई है, डॉलर फोर्टी सिक्स बिलियन की। तो इसीलिए क्योंकि ये अच्छी इन्वेस्टमेंट हमें देखने को मिल रही है और कनेक्टिविटी इम्प्रूव हो रही है वहाँ पे, तो ये जो pakistan की अर्थव्यवस्था हमें देखने को मिलती है जो कि बहुत स्ट्रगल, स्ट्रगलिंग पे है, स्ट्रगल कर रही है, स्ट्रगलिंग है जो इकॉनमी pakistan की, उसके लिए एक वरदान की तरह साबित होगा, बून की तरह ये साबित होगा। माना जाता है कि ये उसके लिए एक वरदान है, इसीलिए तो pakistan मानी है, राइट। अब वो क्या हो रहे हैं, भाई भाई हो गए हैं, China Pakistan भाई भाई, ठीक है। तो ये क्या है, ये CPEC की हमने थोड़ी सी डिस्क्रिप्शन दी है। अब India has openly expressed its displeasure over CPEC। अब इंडिया ने अपना पूरा का पूरा क्या दिखाया है प्रॉपरली कि वो नाराज़ है, इंडिया ने अपनी नाराज़गी जताई है इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड, CPEC से रिलेटेड। अब यही क्वेश्चन था हमारा, क्या था कि क्या रीज़न है जिससे इंडिया डिस्टेंस बना रही है, दूरी बना रही है अपनी इस प्रोजेक्ट से। तो वही रीज़न है कि इंडिया क्योंकि अपनी नाराज़गी जता रही है इस प्रोजेक्ट के अगेंस्ट, इंडिया खुश नहीं है, तो उसके क्या रीजंस हैं हम वो बताएँगे। First is CPEC passes through Indian territory, thus, uh, thus inter-, interferes with India's sovereignty and territorial integrity. वही जो अभी हमने बात की थी कि ये जो CPEC प्रोजेक्ट है ये pakistan और चाइना को कनेक्ट करता है रेल और रोड के थ्रू, बट ये कहाँ से होके गुजरता है, Pakistan occupied Kashmir POK region से होते हुए गुजरता है। लेकिन पीओके क्या है, बेशक से डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, लेकिन ये इंडिया की ही टेरिटरी है, तो ये इंडिया के, अ, टेरिटरी से ही होते हुए गुजर रहा है और इंडिया की परमिशन के बिना, इंडिया को कुछ बताए या उसके, अ, परमिशन लिए बिना।
तो ये क्या चीज़ है, जब ये इंडिया की टेरिटरी से होते हुए गुजर रहा है तो इंडिया की बेसिकली इन सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी के लिए ये उसमें इंटरफेयर करने जैसा है और उसके लिए एक थ्रेट की तरह ये साबित हो सकता है उसकी सिक्योरिटी के लिए। मतलब भारत की सब संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता में हस्तक्षेप करता है ये प्रोजेक्ट। तो इसीलिए इंडिया खुश नहीं है इस प्रोजेक्ट से। Next is there is a lack of transparency around the way the project is funded. It is considered as a part of Chinese policy of debt equity swap. अब क्या है कि जो इस पे फंडिंग की जा रही है, इस प्रोजेक्ट को फंड किया जा रहा है, उसमें ट्रांसपेरेंसी ही नहीं है प्रॉपर तरीके से। हम एक छोटे से मतलब थोड़ा सा ब्रीफ मैं बताऊँ तो क्या चीज़ है कि चाइना क्या कह रहा है, जहाँ जहाँ पे जिस जिस रीजन में या जिस जिस कंट्री में चाइना इस प्रोजेक्ट को लेके जा रहा है, कनेक्शन कर रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप कर रहा है, अब वो वहाँ की उनसे उस कंट्री के जो हैं उनसे ये पैसे मांग रहे हैं कि भाई उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि उनकी जगह पे बिल्डअप हो रहा है, ठीक है। अब उनसे पैसे मांगे जा रहे हैं तो उन लोगों के पास क्योंकि पैसे नहीं, जो छोटी छोटी कंट्रीज़ हैं उनके पास इतने पैसे नहीं है, वो इतने ज़्यादा बड़े ही नहीं है, ठीक है, इतने ज़्यादा प्रॉस्पर नहीं करते हैं कि उनके पास इतना पैसा है। अगर उनके पास इतना पैसा होता तो वो खुद ही ना इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप कर लेते, वो चाइना को क्यों करने देते। तो चाइना वहाँ पे क्या कहता है कि कोई बात नहीं, तुम हमारे छोटे भाई जैसे हो, हम आपको क्या करेंगे, पैसा देंगे, तुम हमसे लोन ले लो, धीरे धीरे हमें उतार देना, हम तुम्हारा इंफ्रास्ट्रक्चर बना के देंगे, हम तुम्हें कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेंगे, तुम्हारी इकोनॉमी बूस्टअप होगी, उससे इकोनॉमी बूस्टअप होगी तो तुम्हारे पास पैसा आएगा, वो तुम उससे तुम लोन उतार देना। तो इस तरीके से वो कर रहा है। और ताकि आगे जाके फिर क्या करेगा वो, अब वो छोटी छोटी कंट्रीज़ हैं उस पर इंटरेस्ट भी लगा देगा, वो जब नहीं दे पाएंगी लोन तो वो क्या करेगा, उनका कुछ ना कुछ ले लेगा, जैसे कि श्रीलंका में भी कर रहा है, जैसे हम्बनटोटा पोर्ट ले लिया है चाइना ने। तो इस तरीके से वो ये इस तरीके से अपना दबदबा बनाने की कोशिश कर रहा है बेसिकली। तो जो फंडिंग है इस प्रोजेक्ट की वो ट्रांसपेरेंट है ही नहीं, ट्रांसपेरेंसी ही नहीं है, जिसकी वजह से इंडिया दूर हो रही है कि भाई चाइना इस तरीके की ही कोई हरकत पटकेगा बाद में, चाइना रिलायबल है ही नहीं, दैट इज़ वाई इंडिया इस प्रोजेक्ट से पीछे हट रही है। Next is it may disrupt and destroy Himalayan ecology. अब ये जो प्रोजेक्ट है ये क्योंकि पीओके से होता हुआ फिर जिस तरीके से जाता है वहाँ पे हमें हिमालयाज देखने को मिलते हैं, तो अगर इंडिया इसको ये जो प्रोजेक्ट बन रहा है इससे जो हिमालय की इकोलॉजी है, हमें पारिस्थितिकी देखने को मिलती है, वो नष्ट हो सकती है, वो डिस्ट्रप्ट हो सकती है। और अगर वो डिस्टर्ब हो जाएगी तो पूरा का पूरा क्लाइमेट डिस्टर्ब हो जाएगा, पूरे की पूरी जो एनवायरमेंटल सब कुछ प्रोसीडिंग्स चलती है वो सारी की सारी डिस्टर्ब हो जाएगी, जिससे कि बहुत ज़्यादा दिक्कत देखने को मिल सकती है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत। तो इसकी वजह से भी इंडिया टेंस्ड है और इसीलिए इंडिया नाखुश है इस प्रोजेक्ट से। और द सेम रीज़न कि फिर वो अब नाखुश है तो ऑब्वियसली वो उनके साथ कोलैबोरेट थोड़ी करेगा, वो अपना हाथ पीछे खींच रहा है। It is said that India should join the CPEC as it will benefit the region at large and can lead as improvement in ties between India and Pakistan as economic interdependence between the two will increase. अब कुछ आ, के द्वारा ये भी बोला जा रहा है कि इंडिया को इस प्रोजेक्ट को ज्वाइन कर लेना चाहिए, इस प्रोजेक्ट को ज्वाइन कर लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये इंडिया को बेनिफिट करेगा, आगे चल के ये इंडिया को बहुत ज़्यादा बेनिफिट करने वाला है। तो इंडिया के लिए ये प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, एडवांटेजियस है, इंडिया को इस प्रोजेक्ट को ज़रूर ज्वाइन कर लेना चाहिए, राइट। और क्या बोला जा रहा है कि क्यों भी ज्वाइन करना कर लेना चाहिए, क्योंकि एक तो ये इंडिया को आगे तक के लिए आगे जाके बहुत ज़्यादा बेनिफिट करने वाला है, उसको प्रॉफिट होने वाला है। और दूसरा क्या बोला जा रहा है कि जैसे अब इंडिया और pakistan में डिस्प्यूट्स देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा क्लैशेस कन्फ्लिक्ट्स देखने को मिलते हैं, तो ये उनका जो रिलेशनशिप है वो इम्प्रूव हो जाएगा, जो इंडिया और pakistan के टाइज देखने को मिलते हैं वो इम्प्रूव हो जाएंगे इससे, क्योंकि जो इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस है दोनों के बीच में वो बढ़ जाएगी, क्योंकि वो कहीं ना कहीं रेल और रोड जो कनेक्टिविटी है उससे वो लिंक हो जाएंगे, तो इकोनॉमिक इंटरडिपेंडेंस उनमें और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, जिससे कि दोनों की ही इकोनॉमी फ्लरिश भी करेगी और दोनों के ही टाइज अच्छे भी हो जाएंगे, स्ट्रॉन्ग भी हो जाएंगे। और इंडिया को ये एट लार्ज लार्ज स्केल पे या आगे जाके लॉन्ग टर्म के लिए ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट करने वाला है। तो इस इन ग्राउंड्स पे कुछ लोगों के द्वारा ये भी कहा जा रहा है कि इंडिया को इस प्रोजेक्ट को ज्वाइन कर लेना चाहिए। However, it should also be noted that India's concerns regarding sovereignty and integrity have not been addressed by either China or Pakistan. लेकिन वो बात ठीक है कि ये बोला जा रहा है कि भाई ये बेनिफिट करेगा या इंडिया pakistan के टाइज अच्छे हो जाएंगे, लेकिन ये इस चीज़ को भी देखना ज़रूरी है यहाँ पे कि इंडिया का कंसर्न यहाँ पे क्या है। बेसिकली इंडिया का कंसर्न ये है कि इंडिया के परमिशन के बिना, इंडिया को बताए बिना इस प्रोजेक्ट को इंडिया की ही टेरिटरी से निकाला जा रहा है।
इंडिया की ही टेरिटरी में बिल्ड किया जा रहा है, तो वो चीज़ बहुत गलत है। तो इंडिया का कंसर्न यहीं पे है इसके रिगार्डिंग कि इंडिया की सॉवरेनिटी और इंडिया की इंटीग्रिटी को तो ध्यान में ही नहीं रखा गया, ना ही चाइना ने देखा है और ना ही pakistan ने। तो वो क्या है, एक तरीके से इंडिया को रिस्पेक्ट नहीं किया गया यहाँ पे, इंडिया की सॉवरेनिटी को, इंडिया की इंटीग्रिटी को, इंडिया को ही ऑल टुगेदर रिस्पेक्ट नहीं किया गया, डिसरिस्पेक्ट किया गया है। तो कोई अगर आपको डिसरिस्पेक्ट कर रहा है तो आप उसको किस तरीके से उसके साथ हाथ मिलाएंगे? नहीं मिला सकते। It will not be good for India to join a project which challenges which challenges India sovereignty. तो ऐसे प्रोजेक्ट को ज्वाइन करना अच्छा है ही नहीं जो उसकी सॉवरेनिटी को ही चैलेंज कर रहा है, उसकी संप्रभुता को ही चुनौती दे रहा है, उसको तो ज्वाइन करने का मतलब ही नहीं, वो प्रोजेक्ट आपके लिए अच्छा हो ही नहीं सकता। In addition there is no clarity about the funding of the project. और सबसे बड़ी बात, प्रोजेक्ट की फंडिंग के बारे में तो कोई क्लैरिटी ही नहीं है, ट्रांसपेरेंसी ही नहीं रखी हुई चाइना ने। और ये तो चाइना की हमेशा से आदत है, वो ट्रांसपेरेंसी कभी रखता ही नहीं है। जैसे अभी कोविड के, कोरोना के चक्कर में भी क्या किया था चाइना ने, रिवील ही नहीं किया, ट्रांसपेरेंसी रखी ही नहीं बिल्कुल भी, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा देखने को मिला हमें। सो, ये तो चाइना की आदत है, तो चाइना रिलायबल है ही नहीं कि चाइना के साथ ऐसे बड़े प्रोजेक्ट पे कोलैबोरेट किया जाए, वो धोखा दे ही देगा आगे जाके, right. So this was all for this question guys. I hope you all have like this analysis. अपना फीडबैक गाइस हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much, have a great day ahead. जय हिंद।